अब हम इन तीन प्रकार के मूलभूत गेटों को संयोजित करेंगे और इससे दो और प्रकार के गेट बनाते हैं। सबसे पहला है नॉर गेट। नॉर गेट नाम से समझ में आ रहा है, ये कॉम्बिनेशन है नॉट प्लस और का। जब और गेट के साथ नॉट गेट लगा दिया जाता है तो वो बन जाता है नॉर गेट। यदि इसका प्रतीक चिन्ह देखें तो ये है और गेट, दो इनपुट वाला, और इसके आउटपुट के साथ एक नॉट गेट जोड़ दिया गया है, तो ये बन जाएगा नॉर गेट। या तो इस प्रकार के चिन्ह से दर्शाते हैं, या तो हम इस प्रकार शॉर्टकट में इस ट्रायंगल के स्थान पर, ट्रायंगल और बबल के स्थान पर हम केवल एक बबल डाल देते हैं। यदि इस और गेट के सामने एक बबल डाल दिया जाए तो वो बन जाता है नॉर गेट। अब इसका लॉजिकल एक्सप्रेशन यानी कि बुलियन एक्सप्रेशन क्या होगा? ए और बी है, यहाँ यदि और ऑपरेशन होता है, और मतलब यहाँ पर होता है प्लस, तो इस आउटपुट में हमको मिलेगा वाई डैश बराबर ए प्लस बी। लेकिन जो नॉट गेट है वो उल्टा कर देता है, निगेशन, तो ये जो फाइनली आउटपुट में हमको मिलेगा y बराबर ए प्लस बी का बार, यानी a प्लस बी जो भी सिग्नल होगा उसका उल्टा हमको आउटपुट में प्राप्त होगा। तो इस प्रकार a और b यदि दे रहे हैं तो डायरेक्टली हम लिख सकते हैं y बराबर a प्लस बी का बार। अब इसका ट्रूथ टेबल देखते हैं। ट्रूथ टेबल में हम पॉसिबल कॉम्बिनेशन बनाएंगे। पहले a और b देखेंगे, पॉसिबल कॉम्बिनेशन क्या हो सकते हैं। या तो दोनों ज़ीरो होंगे, या तो एक हाई होगा ए हाई बी ज़ीरो, या फिर ए होगा ज़ीरो बी होगा वन, या फिर दोनों होंगे वन। अब पहला पॉइंट जहाँ वाई डैश बराबर, वहाँ पे कौन सा ऑपरेशन मिल रहा था, ए प्लस बी होके मिल रहा था, मतलब और ऑपरेशन मिल रहा था हमको, एडिशन मिल रहा था। तो यहाँ पर ए प्लस बी बराबर क्या मिलेगा? वैसे भी और गेट में अगर एक भी इनपुट हाई होता है तो आंसर हमको हाई मिलता है, या फिर यूँ कहें तो एडिशन होता है। तो यहाँ पर देखिए ज़ीरो और ज़ीरो का ऐड करेंगे तो ज़ीरो मिलेगा, वन और ज़ीरो को ऐड करेंगे तो वन मिलेगा, ज़ीरो और वन को ऐड करेंगे तो वन मिलेगा, और वन और वन का एडिशन हो जाएगा वन। अब इसका निगेशन यानी कि अगली सारणी y बराबर a प्लस बी, इस सारणी में अगला कॉलम होगा y बराबर a प्लस बी का बार। तो अब इधर से कोई मतलब नहीं है, जो ये इनपुट हमको y डैश प्राप्त हो रही है उसी को उल्टा करेगा, तो हम ये a और b इनपुट को नहीं देखेंगे, केवल y डैश को देखेंगे। इन सबको हम अगर हाइड कर दें तो यह ज़ीरो का क्या मिलेगा, वन, और वन का उल्टा ज़ीरो, वन का उल्टा ज़ीरो, और यहाँ भी वन का उल्टा ज़ीरो।
तो इस प्रकार नॉर गेट में यदि हम देखें फाइनली तो इसका आउटपुट किस प्रकार मिलता है? ज़ीरो ज़ीरो का वन, वन ज़ीरो का ज़ीरो, ज़ीरो वन का ज़ीरो और वन वन का ज़ीरो मिलता है। यानी, यानी कि इसमें एक भी सिग्नल यदि हाई हो तो फाइनली आंसर हमको लो मिलेगा। जैसे यहाँ वन था हाई, यहाँ भी वन था हाई, यहाँ भी वन था हाई, तो फाइनली हमको क्या मिला था यहाँ पे? ज़ीरो। लेकिन यदि दोनों ही सिग्नल ज़ीरो होंगे, लो होंगे, तभी हमको मिलेगा हाई इनपुट। अब नेक्स्ट जो गेट है उसमें हमने एंड गेट में नॉट को जोड़ा है। अब अगला बेसिक गेट है वो है NAND gate. NAND gate combination है AND gate plus not gate का। तो जब एंड गेट में नॉट गेट को जोड़ दिया जाता है तो वो बन जाता है नैंड गेट। ये है एंड गेट जिसका प्रतीक चिन्ह हम इस डी आकार का देते हैं, और ये है नॉट गेट. और इसको शॉर्टकट में हम इस प्रकार भी बना सकते हैं, सीधा एंड गेट के आगे एक बबल डाल दिए तो वो भी नैंड गेट को रिप्रेजेंट करता है। अब इसमें फाइनली आउटपुट क्या होगा? अगर एंड गेट में दो इनपुट जा रहे हैं तो वाई डैश बराबर मिलेगा ए डॉट बी। यहाँ पर डॉट ऑपरेशन होता है, गुणन होता है, तो ए डॉट बी लिखे। अब इसका निगेशन होगा तो वाई बराबर ए डॉट बी का बार, तो यहाँ पे लिख सकते हैं ए बी का सीधा क्या होता है, वाई बराबर ए डॉट बी का बार। अब इसकी सत्यता सारणी बनाते हैं, पॉसिबल इनपुट बनाते हैं पहले, zero zero one zero zero one one one. अब यहाँ पर हो रहा है मल्टीप्लिकेशन यानी कि डॉट ऑपरेशन, तो पहले हम कॉलम बनाएंगे वाई डैश बराबर ए डॉट बी का। मल्टीप्लिकेशन होगा जब, तो यदि हम जोड़ेंगे तो यदि हम गुणा करेंगे ज़ीरो और ज़ीरो को जोड़ते हैं, गुणा करते हैं तो ज़ीरो ही मिलता है। ज़ीरो ज़ीरो का ज़ीरो, वन ज़ीरो का ज़ीरो, ज़ीरो से गुणा कर रहे हैं तो ज़ीरो वन का ज़ीरो और वन वन का वन। वैसे यहाँ पर होता क्या है एंड गेट में यदि एक भी इनपुट लो है तो आंसर हमको लो ही मिलता है, इसलिए यहाँ पे ज़ीरो मिला है, तीन और एक वन। अब इसका उल्टा करेंगे तो y बराबर हमको मिलेगा ए डॉट बी का बार। अब इन सिग्नलों से मतलब नहीं है, हमको वो सिग्नल चाहिए जो इस एंड गेट से बाहर निकल रहा है, मतलब अब निगेशन होगा इसका वाई डैश का, तो ये होगा ज़ीरो का वन, ज़ीरो का वन, यहाँ भी ज़ीरो का उल्टा वन और वन का उल्टा ज़ीरो। तो इस प्रकार यदि हम नैंड गेट में देखें तो ज़ीरो ज़ीरो का वन होगा, वन ज़ीरो का वन होगा, ज़ीरो वन का वन होगा और वन वन का होगा ज़ीरो।
इसका मतलब नैंड गेट में यदि एक भी सिग्नल लो है, ज़ीरो है, तो आउटपुट में हमको वन मिलेगा, और यदि दोनों ही सिग्नल हाई हैं तो आउटपुट में हमको वैल्यू ज़ीरो मिलेगी। ये जो नॉर गेट है और नैंड गेट है, इनको संयुक्त करके, मतलब सिर्फ नॉर और नॉर को जोड़ के या सिर्फ नैंड और नैंड को जोड़कर हम उसमें से एंड गेट भी बना सकते हैं, और गेट भी बना सकते हैं और नॉट गेट भी बना सकते हैं। इनमें से तीनों प्रकार के बेसिक गेट्स का, मूलभूत गेट का निर्माण किया जा सकता है। इसीलिए नैंड गेट और नॉर गेट को हम सार्वत्रिक गेट यानी कि यूनिवर्सल गेट कहते हैं। ये किस प्रकार बाकी गेट को बनाते हैं, इसको समझने के लिए हमको सबसे पहले डी मॉर्गन प्रमेय को समझना पड़ेगा। बुलियन अलजेब्रा में डी मॉर्गन प्रमेय बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रमेय है। इसमें दो प्रमेय हैं, हम दोनों को एक एक करके देखेंगे और उनको सिद्ध भी करेंगे। तो जो पहला प्रमेय है उसके अनुसार a plus B का यदि बार है निगेशन, तो वो बन जाता है A bar dot B bar. या फिर मैं यूँ कहूँ कि यानी दो चरों के ऊपर एडिशन ऑपरेशन है, प्लस है और बार लगा है, इस बार को यदि दोनों चरों में हम सेपरेट करते हैं, ए के ऊपर भी लगाते हैं और बी के ऊपर भी लगाते हैं, तो जो प्लस है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, डॉट में। वैसे ही जो दूसरा प्रमेय है उसके अनुसार यदि ए डॉट बी का बार है, यहाँ पे दो चर के बीच में डॉट ऑपरेशन हो रहा है और उसका बार है, अब इस बार को दोनों चरों में यदि हम सेपरेट करेंगे तो जो ऑपरेशन है वो इनटू का प्लस हो जाता है, यानी डॉट का प्लस होता है और प्लस का डॉट हो जाता है। तो यहाँ पर ये बन जाएगा बराबर A bar plus B bar. अब इसको हम सिद्ध करते हैं। पहला प्रमेय, इसको सिद्ध करने के लिए हम सत्यता सारणी का इस्तेमाल लेंगे। जितने भी पॉसिबल कॉम्बिनेशन होते हैं वन और ज़ीरो के, वो बनाएंगे और उसके बाद देखेंगे कि ये L H S equal to R H S आता है या नहीं। यदि हम पहला वाला प्रमेय लें तो ए प्लस बी का बार है, तो हम कैसे बनाएंगे पॉसिबल कॉम्बिनेशन, ए और बी लिखेंगे। पहले तो होगा ज़ीरो ज़ीरो, दोनों ही ज़ीरो, या ए वन है बी ज़ीरो, या फिर ए ज़ीरो है बी वन, या दोनों वन वन। अब यहाँ पे प्लस ऑपरेशन करना है तो ए प्लस बी तो zero zero, zero plus zero zero, one plus zero one, zero plus one one, one plus one two नहीं होता, टू नहीं लिखना है क्योंकि ये बुलियन अलजेब्रा है, यहाँ पर केवल दो ही होते हैं, ज़ीरो और वन।
बाकी हम अगर ज़ीरो से लेकर नौ वाली पद्धति में काम करें, जो हम लोग सामान्य काम करते हैं, तो उसमें वन प्लस वन टू होता है। यहाँ पर वन प्लस वन टू नहीं लिखेंगे, क्योंकि वन प्लस वन का मतलब होता है हाई, तो हाई को हम कहते हैं वन, इसलिए यहाँ पर आएगा वन। अब इसका निगेशन करना है तो ए प्लस बी का बार करेंगे। अब इनसे कोई मतलब नहीं है ए और बी से, हम जो सिग्नल ए और बी में देख रहे हैं उसका बस निगेशन करना है। तो ज़ीरो का उल्टा वन, वन का उल्टा ज़ीरो, वन का उल्टा ज़ीरो और वन का उल्टा ज़ीरो मिलेगा। ये लेफ्ट हैंड साइड। अब राइट हैंड साइड देखेंगे। राइट हैंड साइड में ए बार चाहिए, बी बार चाहिए, उनका डॉट चाहिए। तो पहले ए और बी लिखेंगे, zero zero one zero zero one one one. अब ए का निगेशन मतलब ए का उल्टा करेंगे, बी से कोई मतलब नहीं अभी। तो ए में पहला क्या है, ज़ीरो है, ज़ीरो का उल्टा वन, वन का उल्टा ज़ीरो, ज़ीरो का उल्टा वन और वन का उल्टा ज़ीरो। वैसे ही बी में देखते हैं, बी में क्या होगा, ज़ीरो का उल्टा वन, ज़ीरो का उल्टा वन, वन का ज़ीरो और वन का ज़ीरो। अब इस ए और बी से कोई मतलब नहीं है, ए बार और बी बार को गुणा करना है। तो A bar dot B bar कितना होगा, वन वन को गुणा करेंगे वन, वन से ज़ीरो गुणा होगा तो ज़ीरो, यहाँ भी वन से ज़ीरो गुणा हो रहा है ज़ीरो, ज़ीरो ज़ीरो का हो जाएगा ज़ीरो। तो हम देखिए लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों बराबर हैं। इसका मतलब यहाँ पे डी मॉर्गन प्रमेय पहला वाला सिद्ध होता है, सत्य होता है। अब दूसरा वाला देखते हैं। अब दूसरे प्रमेय में ए डॉट बी बार बराबर ए बार प्लस बी बार सिद्ध करना है। तो पहले एल एच एस लेंगे हम, ए और बी के पॉसिबल कॉम्बिनेशन बना लिए, वही zero zero one zero zero one one one. अब इनमें डॉट ऑपरेशन होगा, गुणा करेंगे, ज़ीरो ज़ीरो का ज़ीरो, वन ज़ीरो का ज़ीरो, ज़ीरो वन का ज़ीरो और वन वन का वन। अब इसका निगेशन करना है उल्टा, किसका, ए डॉट बी का। तो ए डॉट बी का ज़ीरो का हो जाएगा वन, ज़ीरो का होगा वन, ज़ीरो का होगा वन और वन का होगा ज़ीरो। ये हो गया एल एच एस। अब राइट हैंड साइड देखते हैं, ए और बी लिए वही possible combination zero zero one zero zero one और वन वन। ए का निगेशन होगा ज़ीरो का उल्टा वन, वन का उल्टा ज़ीरो, ज़ीरो का उल्टा वन और वन का उल्टा ज़ीरो। वैसे ही बी का निगेशन होगा ज़ीरो का वन, ज़ीरो का वन, वन का ज़ीरो और वन का ज़ीरो। अब इन दोनों को प्लस करना है, ए बार और बी बार को, तो हम प्लस करते हैं। ए बार बी बार को प्लस करेंगे, वन वन को प्लस करेंगे तो टू नहीं होगा, ये होगा वन, ये होगा टू वन, ज़ीरो वन का वन, वन ज़ीरो का भी होगा वन और ज़ीरो ज़ीरो का होगा ज़ीरो। इसका मतलब लेफ्ट हैंड साइड को देखें तो राइट हैंड साइड के बराबर है। तो इस प्रकार डी मॉर्गन प्रमेय का दूसरा वाला प्रमेय भी सिद्ध होता है।
अब इन दोनों प्रमेय की सहायता से हम देखेंगे कि नैंड गेट और नॉर गेट किस प्रकार सार्वत्रिक गेट बनते हैं, मतलब ये बाकी गेटों का निर्माण कैसे करते हैं। ऐसे नैंड गेट से और नॉर गेट से बाकी और गेट बनाने का क्वेश्चन एग्जाम में आता है, इसलिए इन क्वेश्चंस को हम धीरे-धीरे एक एक करके डील करेंगे। सबसे पहला हम नैंड गेट से नॉट बनाते हैं। नैंड से नॉट बनाना है तो बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, नॉट गेट एक ऐसा गेट होता है जिसका सिर्फ एक ही इनपुट होता है और एक ही आउटपुट होता है। तो हमको एक इनपुट में कन्वर्ट करना है उसे, तो फिर वो क्या बन जाएगा, नॉट गेट. कैसे करते हैं, ये है नैंड गेट, इसका सर्किट सिंबल है। अब इसको बनाना है नॉट गेट, तो इसके दोनों इनपुट को यदि हम जोड़ दें तो ये बन जाएगा नॉट गेट, क्योंकि इसमें एक ही इनपुट बचेगा और एक ही आउटपुट है। और ये बबल लगा हुआ, इसका मतलब जो भी इनपुट दे रहे हैं उसका निगेशन हो रहा है, इसलिए ये बन जाता है नॉट गेट. इसकी सत्यता सारणी यदि हम देखें तो हमने ये दोनों इनपुट को जोड़ दिया है, एक कर दिया है, चाहे ए हो चाहे बी हो, दोनों एक ही मतलब हो गया यहाँ पे। तो चाहे ए को लिखो या बी को लिखो या दोनों को लिखो, हमने लिखा ज़ीरो ज़ीरो वन वन, तो आउटपुट में क्या मिलेगा, आउटपुट में उल्टा होके मिलेगा जो भी इनपुट में जा रहा है, क्योंकि यहाँ बबल लगा इसका मतलब यहाँ निगेशन हो रहा है, यहाँ पर उल्टी विपरीत प्रक्रिया हो रही है। तो ज़ीरो का उल्टा हो जाएगा वन और वन का उल्टा हो जाएगा ज़ीरो। तो इस प्रकार नैंड गेट कन्वर्ट हो जाता है नॉट गेट में और इसका सर्किट सिंबल ऐसा बन जाता है। अब दूसरा, नैंड गेट से एंड गेट बनाना। हमने नैंड गेट कैसे बनाया था, एंड गेट में नॉट गेट लगा दिया था, तो वो नैंड गेट बन गया। अब नॉट को हटाएंगे नहीं। यहाँ पर यदि मैं आपको एक एग्जाम्पल दूं, आपके सामने ये एक पिक्चर है, अगर इस पिक्चर को मैं घुमा दूं तो ये पिक्चर कैसे हो जाएगा, उल्टा दिखेगा। तो सेम वैसे ही होता है, एक एंड गेट में या किसी भी गेट में यदि नॉट लगा देते हैं तो वो उल्टा हो जाता है। अब इस पिक्चर को सीधा करना है तो हम क्या करेंगे, इसको वापस उल्टा घुमा देंगे। मतलब ये जब दो बार उल्टा घूमता है तो ये सीधा बन जाता है। तो यहाँ पर भी हम नॉट को हटाएंगे नहीं, बल्कि उसमें एक और नॉट गेट लगा देंगे। पहले तो एंड था, उसको नैंड बनाने के लिए हमने नॉट बनाया, नॉट गेट लगाया था। अब नॉट को हटाना तो है नहीं, तो हम उसके सामने एक और नॉट गेट लगा देंगे, तो वो बन जाएगा एंड गेट। कैसे बनाएंगे इसको देखते हैं। ये है नैंड गेट, अब इसके सामने हमको नॉट लगाना है, तो यहाँ पे दूसरा कोई गेट प्रयुक्त नहीं करना है, हमको नैंड ही गेट को इस्तेमाल करके इसको एंड में कन्वर्ट करना है। तो नैंड को नॉट कैसे बनाते हैं, इससे पहले हमने देखा नैंड को नॉट बनाने के लिए दो टर्मिनल को जोड़ देते हैं तो ये बन जाएगा नॉट गेट. अब इस नॉट गेट को हम इस नैंड गेट के साथ जोड़ देंगे तो इसका जो ऑपरेशन होगा या इसमें जो लॉजिक कथन बनेगा वो बिल्कुल एंड गेट के जैसे बनेगा। कैसे बनता है देखते हैं। यहाँ ए और बी जा रहा है, यहाँ डॉट ऑपरेशन हो रहा है और ये बबल के कारण इसका इन्वर्शन, निगेशन या कॉम्प्लीमेंट मिल रहा है, यानी कि y बराबर ए डॉट बी का बार मिलेगा यहाँ। अब यहाँ पर नॉट गेट लगे होने के कारण ये बार फिर से बार बन जाएगा, यानी y बराबर ए डॉट बी का बार का बार, उसका कॉम्प्लीमेंट लिए हम। ये कॉम्प्लीमेंट एक दूसरे से कैंसिल हो जाएंगे। एक्चुअली कैंसिल नहीं, मैंने आपको जैसे बताया एक चित्र को उल्टा घुमाए फिर उल्टा घुमाए तो वो सीधा हो जाता है। सेम ऐसे ही ये निगेशन का निगेशन मिलके बन जाएगा ए डॉट बी। इस प्रकार नैंड गेट को जोड़कर हमने क्या बना दिया, एंड गेट। इसकी सत्यता सारणी देखें आप तो अलग अलग जगह पे जहाँ आउटपुट मिल रहा है वहाँ से हम लोग सत्यता सारणी शुरू करते हैं। Possible combination zero zero one zero zero one one one. अब अगर इन दोनों का डॉट होगा यानी एंड वाला होगा इसमें यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या मिलता है, ज़ीरो का ज़ीरो ज़ीरो का ज़ीरो, वन ज़ीरो का ज़ीरो, ज़ीरो वन का ज़ीरो और वन वन का वन। अब ये क्यों चूँकि ये नैंड गेट है तो निगेशन हो रहा है यहाँ पे, हमको वाई डैश बराबर ए डॉट बी का बार मिल रहा है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे ज़ीरो को उल्टा वन, ज़ीरो को उल्टा वन, ज़ीरो को उल्टा वन, वन का उल्टा ज़ीरो। तो ये तो वैसे ही हम जान रहे हैं कि किसका, किसकी सत्यता सारणी है, ये नैंड गेट की है। अब यहाँ पर दोबारा जो एक्सप्रेशन के हिसाब से हमने क्या लिखा है, y बराबर ए डॉट बी के बार का बार, मतलब जो ये यहाँ पे y dash हमको मिल रहा है उसका हमको उल्टा करना है, मतलब y बराबर y dash का बार लेना है हमको। तो यहाँ पर वन का उल्टा होगा ज़ीरो, वन का उल्टा होगा ज़ीरो, वन का उल्टा होगा ज़ीरो और ज़ीरो का उल्टा होगा वन। इस प्रकार यदि हम बीच को हटा दें तो ये वाली जो सारणी है ए और बी का जो पॉसिबल कॉम्बिनेशन है, जो y हमको मिल रहा है वो किसके जैसे बन रहा है, बिल्कुल एंड गेट की तरह। तो इस प्रकार नैंड गेट से एंड गेट बनाया जाता है। अब अगला है एंड गेट से और गेट बनाना। यहाँ थोड़ा मुश्किल है क्योंकि एंड गेट में डॉट वाला ऑपरेशन होता है और और गेट में प्लस। ये डॉट को प्लस में कन्वर्ट करना है। डॉट को प्लस में और प्लस को डॉट में कन्वर्ट करने के लिए हमने देखा था डी मॉर्गन का प्रमेय। अब यहाँ पे डी मॉर्गन के प्रमेय का इस्तेमाल होगा। ओके, अब यहाँ पर हम किस प्रकार जोड़ेंगे तो उसको समझने के लिए हम देखते हैं और का ऑपरेशन क्या है। और में क्या आता है, ए प्लस बी मिलता है, डॉट से प्लस में आना है, ए प्लस बी तक पहुंचना है हमको। मान लीजिए हम यहाँ पर एक नैंड गेट लेते हैं, इस प्रकार ये नैंड गेट लिया, इसके ऑपरेशन में हमको ए प्लस बी चाहिए।
तो इसके दोनों इनपुट में हम जोड़ देंगे दो नैंड गेट। यहाँ पर भी एक नैंड गेट जोड़ा और यहाँ पर भी एक नैंड गेट जोड़ा। और इस नैंड गेट के दोनों इनपुट्स को जोड़ के हम उसको बना देंगे नॉट गेट. तो यहाँ पर ये जो ऊपर वाला नैंड गेट था, इसके भी दोनों इनपुट को हमने जोड़ दिया और ये एक बन जाएगा ए। वैसे ही नीचे वाला था, इसके भी दोनों इनपुट को जोड़ दिया और ये बन जाएगा बी। अब ये दोनों काम करेंगे नॉट गेट की तरह। तो जो इनपुट ए और बी हम दे रहे हैं, वो नॉट गेट यानी निगेशन के रूप में हमको प्राप्त होंगे। तो ए का उल्टा यहाँ मिलेगा ए बार और बी का उल्टा मिलेगा यहाँ बी बार। अब ये दोनों ही इनपुट बने हैं इस वाले नैंड गेट के। ये इनपुट इस नैंड गेट में जब घुसेंगे, अंदर जाएँगे तो इस नैंड गेट में कौन सी प्रक्रिया होगी? सबसे पहले तो होगा डॉट, दोनों इनपुट का डॉट होगा और उसके बाद नैंड होने के कारण उसका निगेशन हो जाएगा। तो हम यहाँ पर लिखेंगे ए बार और बी बार का डॉट, लेकिन ये नैंड गेट है, इसके कारण यहाँ पर निगेशन मिलेगा और हम लिखेंगे y बराबर A bar dot B bar का बार। अब जब बार को सेपरेट किया जाता है दोनों अलग-अलग बुलियन चरों में, तो ऑपरेशन पलट जाते हैं, डॉट का प्लस होता है और प्लस का डॉट हो जाता है। तो यहाँ पर यदि देखूँ तो ये जो निगेशन कॉमन था इसको दोनों में सेपरेट कर रही हूँ, तो ये जगह ए बार का बार प्लस डॉट का हो जाएगा प्लस बी बार का बार, और निगेशन का निगेशन मतलब वो एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं और वही क्वांटिटी मिलती है हमको। तो यहाँ मिलेगा y बराबर a plus B. इसका मतलब नैंड से शुरू किए थे और कहाँ पहुँच गए हम, और गेट के ऑपरेशन में। अब इसका ट्रूथ टेबल बनाते हैं, सत्यता सारणी। इस प्रकार सत्यता सारणी बनाएंगे। ए और बी का पहले पॉसिबल कॉम्बिनेशन लेंगे, zero zero one zero zero one one one. अब ए का निगेशन देखते हैं, क्योंकि पहले वाले गेट में ए का निगेशन हो रहा है। ए का निगेशन यानी ज़ीरो का वन, वन का ज़ीरो, ज़ीरो का वन और वन का ज़ीरो। वैसे ही दूसरे वाले नैंड गेट में हम देख रहे हैं वहाँ पर भी वो नॉट गेट बन गया है तो निगेशन हो रहा है, तो ज़ीरो का वन, ज़ीरो का वन, वन का ज़ीरो, वन का ज़ीरो। अब जब ये नैंड गेट के अंदर इनपुट जा रहे हैं तो इनमें डॉट ऑपरेशन होगा। तो यहाँ पर पहले डॉट करते हैं, A bar dot B bar, तो ये वन का वन, ज़ीरो वन का ज़ीरो, वन ज़ीरो का ज़ीरो और ज़ीरो ज़ीरो का वन। अब क्योंकि ये तो नैंड गेट है, इसमें और रिवर्स होके मिलेगा, निगेशन मिलेगा हमको। तो जो वाई आउटपुट मिल रहा है, ये वाला जो सिग्नल हमको मिला है A bar dot B bar, उसका निगेशन प्राप्त होगा। उसका निगेशन हम लिखते हैं, जिसको ए प्लस बी हमने लिखा डी मॉर्गन के प्रमेय से, तो डायरेक्ट ए प्लस बी लिख देते हैं।
और यहाँ पर लिखेंगे ज़ीरो, वन का ज़ीरो, ज़ीरो का वन, ज़ीरो का वन और ज़ीरो का वन। और ये सत्यता सारणी, यदि ये ए और बी इनपुट और वाई आउटपुट की देखूं तो ये सत्यता सारणी बिल्कुल किसके जैसे है, ये और गेट के जैसे है। इसका मतलब नैंड गेट को संयुक्त करके किस में कन्वर्ट कर दिया गया है, और गेट में।